नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Searchadda24 में। दोस्तों आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं uprvunl का लास्ट ईयर कट ऑफ कितना गया था। यहाँ पर मैं दो साल की कट ऑफ बताने वाला हूँ कि प्रीवियस दो साल में की कट ऑफ जो है कितनी गई थी uprvunl की। यहाँ पर टीजी की बात करने वाले हैं, जो टेक्नीशियन होते हैं उनकी कट ऑफ कितनी गई थी। तो इस वीडियो के साथ बने रहिएगा, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। आने वाला जो एग्ज़ाम है इसका uprvunl का, इसके अंदर बहुत बेनिफिट मिलेगा। आपको कैसी प्रिपरेशन कर रखनी है इस बार, इस बार का कट ऑफ कितना जा सकता है, सारी चीज़ें हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों uprvunl का अभी फ़िलहाल में वैकेंसी आया हुआ है और इसका फॉर्म अभी स्टार्ट हो चुका है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर हम बात करेंगे कि लास्ट दो साल में जो वैकेंसी आई थी uprvunl का, उसका कट ऑफ कितना गया था। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं एक एक करके। दोस्तों इस बार uprvunl में लगभग 120 सीटें आई हुई हैं और इसका जो रिक्वायरमेंट है ये 2022 का चल रहा है इस बार। और बता दूं आपको यहाँ पर आईटीआई होल्डर वाले अप्लाई कर सकते हैं, प्लस में जिसके पास ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट है वो बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर अगर मैं पोस्ट की बात करूँ तो पोस्ट है आपकी टेक्नीशियन ग्रेड टू, जिसे हम टी जी टू भी बोलते हैं। और जॉब कैटेगरी की बात करें तो ये टेक्नीशियन की जॉब होती है। और एप्लीकेशन जो है आपका स्टार्ट हो चुका है 2022 का, जो कि 12 जुलाई से स्टार्ट हो चुका है। और एप्लीकेशन एंड की जो डेट है आपकी 5 अगस्त को बताई गई है। उसके बाद अगर मैं बात करूं एग्ज़ाम आपका कब हो सकता है, तो एग्ज़ाम की दोस्तों अभी डेट नहीं आई है, डेट आउट नहीं हुई है। बट दोस्तों जो आपका एग्ज़ाम की होने की संभावना है वो मे बी आपका अक्टूबर में हो सकता है। तो बहुत ही कम समय है आपके पास, तो अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखिए। अगर आप इसमें जॉब करना चाहते हो तो इसका पेपर अच्छा खासा लेवल का आता है, तो प्लीज़ अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखिएगा। आगे हम बात करते हैं कि जो मोड ऑफ एग्ज़ाम कैसे होने वाला है। तो मोड ऑफ आपका एग्ज़ाम की अगर बात करें यहाँ पर, तो ये होता है आपका ऑनलाइन। और नंबर ऑफ वैकेंसी की मैं ऑलरेडी बात कर चुका हूँ कि 120 प्लस वैकेंसी है, इससे ज़्यादा वैकेंसी है। और ऑफिशियल वेबसाइट की अगर बात करें तो आपकी uprvunl.org है आपकी ऑफिशियल वेबसाइट। यहीं पर आपको हर चीज़ मिल जाएगी, नोटिफिकेशन में मिल जाएगा, सब कुछ मिल जाएगा। यहाँ पर मैंने अपनी तरफ से ये जो नोटिफिकेशन है अपनी तरफ से मैंने एडिट किया है और जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वही चीज़ें मैंने यहाँ पर लिखी है, क्योंकि आपको मैं इजीली समझा सकूँ इसलिए। ठीक है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है इसका uprvunl का, इसका मैंने Telegram वाले ग्रुप में डाल दिया है, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, तो दोस्तों आप आईटीआई पास हो चुके हैं और आपके पास ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट है तो इस फॉर्म को मिस मत कीजिएगा, ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। बहुत अच्छी वैकेंसी है और इसमें आपको मैंने पहले बता दिया जो आपका पोस्ट होगा वो टेक्नीशियन होगा, तो काफ़ी अच्छी पोस्ट होती है और यहाँ पर आपकी सैलरी भी बहुत अच्छी खासी बन जाती है। ठीक है, तो आप इंटरेस्टेड हो तो अप्लाई ज़रूर कीजिएगा। अब दोस्तों हम बात करते हैं आपका कट ऑफ कितना गया था लास्ट ईयर। तो दोस्तों मैंने जैसे कि आपको बताया कि मैं यहाँ पर दो ईयर का लेने वाला हूँ, तो पहले मैं बता दूँ आपको UPRVUNL TG2 cut off 2019 का बताने वाला हूँ पहले कि 2019 के अंदर आखिर में कितना कट ऑफ गया था। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर मैंने इलेक्ट्रीशियन लिखा है, ट्रेड, फीटर ट्रेड लिखा है और इंस्ट्रूमेंट ट्रेड लिखा है। तो इन तीन ट्रेडों के ऊपर वैकेंसी आई और इस बार भी इन तीन ट्रेडों के अंदर ही वैकेंसी देखने को मिली है। और अगर मैं बात करूं जनरल कैटेगरी में कितना गया था इलेक्ट्रीशियन का, तो 142.96 गया था और ओबीसी का गया था 136.18 और एससी का गया था 120.87 और एसटी का गया था 99.01। तो ये हो गया दोस्तों इलेक्ट्रीशियन वालों का। अब हम बात करते हैं फीटर का कितना गया था, तो फीटर का जनरल में गया था दोस्तों 144.75 और ओबीसी की अगर बात करें तो ओबीसी में गया था आपका 140.25 और एससी की बात करें तो एससी में आपका गया था 128.50 और एसटी का गया था 94.25। तो ये हो गया दोस्तों फीटर वालों का। अब हम बात करते हैं इंस्ट्रूमेंट वालों का। तो इंस्ट्रूमेंट वालों का जनरल का गया था 91.50 और ओबीसी का गया था 84.75 और एससी का गया था 75.25। तो दोस्तों हमारे पास यहाँ पर एसटी का डेटा नहीं है, बट लगभग आपकी यहाँ पर 70 गई थी। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों थोड़ा डेटा हमसे मिस हो गया, बट यहाँ पर मैं आपको बता दूँ आपका एसटी का लगभग 70 प्लस आपका कट ऑफ गया था इस बार। ठीक है, तो ये हो गया दोस्तों 2019 का कट ऑफ आपका कितना गया था इलेक्ट्रीशियन ट्रेड का, फीटर ट्रेड का और इंस्ट्रूमेंट ट्रेड का। तो आप देख लीजिए 2019 में ये कट ऑफ गया तो 22 में कितनी जाने की संभावना है, तो ये आप देख सकते हैं, यहीं से आपको अंदाज़ा मिल जाएगा कि आपको प्रिपरेशन अपनी कैसी करनी है। अब दोस्तों बात करते हैं 2020 के अंदर जो वैकेंसी आई थी UPRVUNL का, तो उसके अंदर कट ऑफ कितना गया था। यहाँ पर देखिए मैंने लिख दिया UPRVUNL TG2 cut off 2020 और यहाँ पर आपको कैटेगरी मिल जाएगा, फिर यहाँ पर इलेक्ट्रीशियन, फीटर और इंस्ट्रूमेंट। 2020 के अंदर भी यही तीन ट्रेड के ऊपर वैकेंसी आई थी। जनरल कैटेगरी की बात करूँ इलेक्ट्रीशियन में तो आपका गया था 131.50 और ओबीसी में गया था 123 और एससी में गया था 109.25 और एसटी में गया था 10625 यानी 106। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इलेक्ट्रीशियन का जो कट ऑफ है 2019 के मुकाबले बहुत कम गया था। और फीटर की अगर बात करें जनरल कैटेगरी में तो 123 गया था और ओबीसी में गया था 117 और एससी में गया था 106.75 और एसटी का गया था 73। तो ये हो गया दोस्तों फीटर वालों का। फीटर वालों का कट ऑफ कितना गया था 2020 के अंदर। और अब हम बात करते हैं इंस्ट्रूमेंट वालों का। तो इंस्ट्रूमेंट वालों की अगर बात करें तो जनरल कैटेगरी में गया था 81.75 और ओबीसी का गया था 77.50 और एससी का गया था 66.50 और एसटी का गया था आपका 65.75। तो ये हो गया दोस्तों इंस्ट्रूमेंट वालों का जो कट ऑफ था 2020 के अंदर ये गया था। आपने ये बात नोटिस किया दोस्तों कि जो 2019 के अंदर वैकेंसी आया था उसके मुकाबले में अगर देखा जाए तो 2020 के अंदर उसका कट ऑफ इस बार कम गया था।
यानी 2019 के अंदर कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा गया था और 2020 के अंदर कट ऑफ काफ़ी कम गया हुआ है। अब दोस्तों मैंने आपको दिखा दिया, दो साल का आपको मैंने कट ऑफ दिखा दिया है। अब आपको पता चल गया होगा कि इस बार 2022 के अंदर कट ऑफ जाने की संभावना कितनी है। दोस्तों इस बार अगर हम बात करें 2022 के अंदर जो आपका कट ऑफ होने वाला है वो आपका काफ़ी ज़्यादा जाने वाला है। आपको मैं पहले बता दूं, जो लास्ट ईयर कट ऑफ गया था, जैसे कि 131 कट ऑफ गया था जनरल का, बट इस बार जो है कट ऑफ इसमें आपको देखने को मिल सकता है 10 मान के चलिए 10 प्लस, ठीक है, क्योंकि इस बार कट ऑफ ज़्यादा जाएगा, इसलिए ज़्यादा जाएगा क्योंकि 21 के अंदर कोई वैकेंसी नहीं आई थी और 22 के अंदर वैकेंसी आई है। इस बीच में काफ़ी लोगों ने आईटीआई अपनी कंप्लीट कर ली है और काफ़ी ज़्यादा बच्चे इंक्रीज़ हो गए हैं और सबकी प्रिपरेशन भी इस बार अच्छी है, तगड़ी है। इसलिए आपको मैं बता दूँ 2022 का जो कट ऑफ है थोड़ा सा इंक्रीज़ होने वाला है। इसमें 10 मान के चलिए 10 प्लस आपकी कट ऑफ ऊपर नीचे देखने को मिल सकती है, 100% देखने को मिलेगी आपको। कट ऑफ जो है इंक्रीज़ ही होगा, डिक्रीज़ नहीं होगा। तो जो आपकी प्रिपरेशन रखनी है, आपको अपना टारगेट सेट कर-, करके रखना है कि जो 150 से ऊपर ही आपका टारगेट होना चाहिए। अगर 150 से ऊपर आपका टारगेट है तो आप 2022 का कट ऑफ क्लियर कर पाओगे। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने लास्ट के दो सालों का कट ऑफ मैंने आपको दिखा दिया है, उसके अंदाज़ा में आपको पता चल जाएगा कि आपको अपनी प्रिपरेशन कितनी करनी है और आपकी प्रिपरेशन अभी कितनी हो रखी है। आपकी प्रिपरेशन है कि इस बार 2022 का कट ऑफ क्लियर कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे, वो आप पे डिपेंड करता है कि आपकी प्रिपरेशन कैसी है। मैं आपसे यही बोल सकता हूँ कि आप अपने प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखिए और अच्छे से कीजिए प्रिपरेशन, क्योंकि जो आपका एग्ज़ाम है अक्टूबर या नवंबर में हो सकता है, ठीक है। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि जो कट ऑफ है आखिर डिपेंड किस पे करता है। देखिए मैं आपको बता दूं, यहाँ पर मैंने कुछ फैक्टर लिख रखे हैं कि कैसे रिस्पॉन्सिबल होता है कट ऑफ इंक्रीज़ और डिक्रीज़ कैसे होती है। तो सारी पॉइंट मैंने लिख रखा है, इस पर एक पॉइंट को एक बार पढ़ लीजिएगा, मैं Telegram वाले ग्रुप में ये पीडीएफ डाल दूंगा। यहाँ पर मैं बता दूं डिफ़िकल्टी लेवल क्या होता है एग्ज़ाम का, उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। कितने कैंडिडेट आपके एग्ज़ाम में अपेयर हुए हैं उस पर भी डिपेंड करता है, और कितनी वैकेंसी है ये उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। जो मैंने चीज़ें बताई हैं, ये जो तीन चीज़ें हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इन्हीं चीज़ों के ऊपर आपकी मेनली कट ऑफ डिपेंड करती है। तो दोस्तों मे बी ये वीडियो आपको बहुत हेल्पफुल लगा होगा, और अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कोई क्वेश्चन या फिर आपको कोई डाउट पूछना है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन पर पूछ सकते हो, या फिर दोस्तों Telegram पे पूछ सकते हो। Telegram का जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से जाकर आप Telegram वाले ग्रुप में भी ज्वाइन हो सकते हो। और दोस्तों ये वाला जो पीडीएफ है मैं Telegram वाले ग्रुप में डाल दूंगा, वहाँ से आप लोग इस पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।